हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं अभिषेक भार्गव, bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर 3 और 4 सितंबर 2020। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा ताकि आप लोगों को जितने भी करंट अफेयर हैं इनमें से वो कुछ याद हो जाए और कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आप लोगों के लिए है तो उसको आप आईएमपी टिक कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बात और कहना चाहूँगा कि यदि अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। यदि वीडियो का नोटिफिकेशन यूट्यूब के माध्यम से नहीं मिल रहा है तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए bhargava classes, वहां पर आपको वीडियोस देखने के लिए मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज के प्रश्न। आज के प्रश्न देखने से पहले, इससे पहले जो हमने प्रश्न पूछा था उसका आंसर देख लेते हैं। तो 20वें वसुंधरा सम्मान से किन को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सम्मानित किया? तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है ई श्री ई वी मुरली। ठीक है, तो लगभग सभी लोगों ने जो है वो सही आंसर दिया क्योंकि ये हमने पहले भी क्वेश्चन किया हुआ है। ठीक है, आज का जो पहला क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। तो देश में आत्महत्या के मामले में छत्तीसगढ़ का क्या स्थान रहा है? तो देखिए आत्महत्या के मामले में छत्तीसगढ़ का जो स्थान रहा है वो रहा है नौवां। ठीक है, तो याद रखिएगा कितने स्थान पर है छत्तीसगढ़, तो नौवें स्थान पर है। ये क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा सकता है। ठीक है, आत्महत्या के मामले में छत्तीसगढ़ देश में नौवें स्थान पर है। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की वर्ष 2019 की रिपोर्ट के अनुसार प्रदेश में आत्महत्या करने वाले वालों की दर में 8.3% की वृद्धि हुई है। रिपोर्ट के अनुसार 2019 में 7,629 लोगों ने आत्महत्या की, जो कि पूरे देश में नौवें नंबर पर है। तो याद रखिएगा छत्तीसगढ़ जो है वो नौवें नंबर पर है। ठीक है, दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भोरमदेव सहकारी शक्कर कारखाना में पीपीपी मॉडल से जल्द ही कौन से प्लांट की स्थापना होगी? तो कौन से प्लांट की स्थापना होगी पीपीपी मॉडल पर? तो इथेनॉल प्लांट की जो है वो स्थापना होगी। तो ये भी एक आईएमपी क्वेश्चन है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा सकता है। ठीक है, तो भोरमदेव सहकारी उत्पादक कारखाना कवर्धा से संबंध गन्ना उत्पादकों कृषकों के व्यापक हित में इथेनॉल प्लांट की स्थापना की जा रही है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, जिसको पीपीपी कहा जाता है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से इसकी स्थापना की जाएगी। इथेनॉल प्लांट की स्थापना के लिए निवेशक के चयन के लिए दो चरणों में आरएफक्यू एवं आरएफपी कार्रवाई की जा रही है। ठीक है, तो याद रखिएगा भोरमदेव सहकारी शक्कर में जो कारखाना है वहां पर इथेनॉल प्लांट की जो है स्थापना की जाएगी। तीसरा प्रश्न है कि स्वास्थ्य पोषण में देश में पहला स्थान छत्तीसगढ़ के कौन से जिले का रहा है? तो छत्तीसगढ़ का पहला स्थान रहा है कौन से जिले का रहा है स्वास्थ्य और पोषण में? ठीक है, तो ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा दंतेवाड़ा। दंतेवाड़ा का जो है पोषण स्वास्थ्य में पहला स्थान रहा है। कोरोना काल के बीच में भी दंतेवाड़ा में कोविड के साथ अन्य सुविधाओं की रफ्तार नहीं थमी और जब नीति आयोग ने जुलाई महीने की देश की आकांक्षी जिलों की डेल्टा रैंकिंग तैयार की तो स्वास्थ्य और पोषण के क्षेत्र में दंतेवाड़ा सीधे देश में पहले नंबर पर पहुंच गया, जबकि जून में उनचासवें नंबर पर था। इस बार ओवरऑल रैंकिंग में नब्बे स्थान पर है। देखिए, पोषण और स्वास्थ्य में पहले स्थान पर, ओवरऑल ओवरऑल रैंकिंग में नौवें स्थान पर, तो याद रखिएगा, ठीक है। पिछले साल अक्टूबर महीने की डेल्टा रैंकिंग में दंतेवाड़ा जिला कृषि क्षेत्र में पहले नंबर पर रहा था, अब स्वास्थ्य और पोषण में पहले नंबर पर है, ये उसकी दूसरी उपलब्धि है, ठीक है, तो याद रखिएगा। चौथा प्रश्न है, ये ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत इस बार कौन सी रैंकिंग में या कौन सी रैंकिंग रही है भारत की, तो यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो कौन सी रैंकिंग है किसमें, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। ये देखिए जितने भी इंडेक्स होते हैं ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, इसके लिए एक सेपरेट वीडियो जो है ना वो पूरे जितने भी इंडेक्स होते हैं उसके लिए बनाया जाएगा, लेकिन ये जो था एक इंपॉर्टेंट है। तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत की इस बार रैंकिंग क्या रही, तो भारत की इस बार रैंकिंग रही है 48, जो कि चार पायदान ऊपर आई है पिछले साल के वर्ष में, ठीक है। तो याद रखिएगा कितना है 48, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। और इंडेक्स के वीडियोस को कंटिन्यू करेंगे, मतलब बनाएंगे इंडेक्स के बारे में पूरे पूरे जितने भी इंडेक्स होते हैं वो सारे, ठीक है। तो कौन से रैंकिंग में भारत कौन से स्थान पर है वो देखेंगे, ठीक है। पिछले कुछ वर्षों में इनोवेशन इनोवेशन के मामले में भारत बेहतर स्थिति में पहुंचा है। इस साल ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में 48वें यानी 48वें स्थान पर पहुंच गया। भारत के पोजीशन में चार स्थानों का जो है वो सुधार आया है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 के मुताबिक मध्य और दक्षिण एशिया में भारत पहले स्थान पर है। देखिए, मध्य और दक्षिण एशिया में भारत जो है वो पहले स्थान पर है और पूरे वर्ल्ड में जो है वो 48वें यानी 48वें स्थान पर है। 2015 में ग्लोबल इंडेक्स में इक्यासीवें पायदान पर था, 2016 में छियासठवें, 2017 में साठवें, 2018 में संतानवे, सत्तावनवें और 2019 में बावनवें स्थान पर रहा था और 2020 में ये 48 48 स्थान पर आ गया है, ठीक है। भारत ने पहली बार टॉप फिफ्टी में जगह बनाई है। वहीं स्विट्जरलैंड, स्वीडन, अमेरिका, ब्रिटेन और नीदरलैंड वार्षिक रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर है, जो कि हमेशा रहता ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, future the youth foundation mashup icon 2020 का खिताब किसने जीता है? तो देखिए यहाँ पुरुष वर्ग और महिला वर्ग दोनों का जो है वो देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आशीष साहू पुरुष वर्ग में जीता हुआ है इन्होंने और स्वाति चंद्राकर जो है कि महिला वर्ग में जीता हुआ है। तो ये दोनों जो है इसका सही आंसर है, आशीष साहू और स्वाति चंद्राकर, ठीक है। कौन सा अवार्ड है? तो future the youth foundation mashup icon 2020, ये कि ऑनलाइन कराया गया था छत्तीसगढ़ में पहली बार, ठीक है। फ्यूचर द यूथ फाउंडेशन ने युवाओं के लिए ऑनलाइन ब्यूटी कॉन्टेस्ट मिस्टर एवं miss future the youth foundation mashup icon 2020 का आयोजन किया। फाउंडेशन के अध्यक्ष रघुवीर यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जानकारी देते हुए बताया कि वर्तमान कोरोना महामारी की परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए इस प्रतियोगिता के फिनाले का आयोजन जूम ऐप के द्वारा जो है वो ऑनलाइन किया गया था। तो याद रखिएगा किसके द्वारा, जूम ऐप के द्वारा किया गया। यह छत्तीसगढ़ में अपनी तरह की पहली ऑनलाइन प्रतियोगिता थी जो बड़े स्तर पर की गई थी।
ग्रैंड फिनाले में महिला वर्ग में सबको पीछे छोड़ते हुए Miss Future the Youth Foundation mashup icon 2020 का खिताब स्वाति चंद्राकर तथा पुरुष वर्ग में Mister Future the Youth Foundation mashup icon 2020 का खिताब आशीष साहू ने जीता। तो दोनों का नाम लगभग लगभग याद रखिएगा क्योंकि कभी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए ज्यादा क्वेश्चनों को आपको क्या करना है, रिवाइव करना है, ठीक है, रिवाइज करना है, मतलब जितना हो सके उतना आप करंट अफेयर का रिवाइज करें ताकि आपसे जो भी एग्जाम में पूछा जाए कम से कम आप उसको पकड़ लें, ठीक है, कि आपने ये पढ़ा था तो ये आंसर हो सकता है, ऐसा भी कम से कम आपको करना ही पड़ेगा। और देखिए बिना मेहनत किए आपको कुछ नहीं मिलने वाला, तो आपको मेहनत लगातार निरंतर करना है क्योंकि एग्जाम क्वालिफाई करने का कोई शॉर्टकट मेथड नहीं होता। तो शॉर्टकट मेथड के चक्कर में ना पड़े। देखिए मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि कोई ट्रिक बताइए कि कैसे ये सब याद कर सके, तो देखिए याद करने का कोई ट्रिक नहीं है। रेगुलर आप पढ़ाई के टच में रहेंगे, पढ़ेंगे तो आपको सारा कुछ याद होते जाएगा, आप उसके अंदर डेप्थ में घुसते चले जाएंगे अगर आप रेगुलर पढ़ेंगे। और बिना मेहनत किए आप लोगों को कुछ नहीं मिलने वाला। तो देखिए बिना मेहनत के तो कुछ नहीं होने वाला, शॉर्टकट कोई तरीका नहीं होता। तो रेगुलर वीडियोस को देखिए, जहां पर इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया जा रहा है या बोला जा रहा है, कॉपी में नोट डाउन नोट डाउन करिए, रिवाइज करते रहिए उसको। जितना आप पढ़ते जाएंगे, जितना आप करते जाएंगे, उतना ही याद होता जाएगा। कोई शॉर्टकट मेथड इसका नहीं होता, कोई शॉर्ट ट्रिक इसका नहीं होता। एग्जाम निकालना है, मेहनत करना ही पड़ेगा, ठीक है। कॉपी में नोट डाउन जरूर करा करिए। देखिए ये फ्री के पीडीएफ पीडीएफ के चक्कर में ना पड़िए, ठीक है, कि फ्री में दे दीजिए या फ्री में हो जाएगा या फ्री में ये कर लीजिए। देखिए फ्री के चक्कर में ना पड़े तो ज्यादा अच्छा है, अपनी मेहनत स्वयं करें, ठीक है। हमने यहाँ पर आपको वीडियो प्रोवाइड करा दिया है, अब आपको वो वीडियो के माध्यम से आपको क्वेश्चन निकालने हैं। देखिए हमारा यूट्यूब चैनल ये ऐसा काम कर रहा है ऐसा नहीं है, आपको जहां से भी जिस भी चैनल से आपको करंट अफेयर मिल रहे हैं, वो इंडिया के हों चाहे छत्तीसगढ़ के हों, आपको नोट डाउन करना है जो आपको आईएमपी बताया जाता है, ठीक है। तो आपको कॉपी में नोट डाउन करना है, आपको स्वयं अपने नोट्स जो है वो बनाने हैं ताकि आपको ही अच्छे तरीके से याद रहे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि संस्थागत प्रसव के मामले में प्रदेश और देश को कौन से जिले ने पीछे छोड़ दिया है? तो संस्थागत प्रसव के मामले में प्रदेश को किसने जो है वो पीछे छोड़ दिया है, ठीक है, तो ये आपको बताना है। तो यहां पर जो सही आंसर होगा वो होगा बस्तर। किसने पीछे छोड़ा है? तो बस्तर ने, ठीक है। संस्थागत प्रसव के मामले में बस्तर जिले ने राष्ट्रीय और प्रदेश के औसत को पीछे छोड़ दिया है। नक्सल समस्या, सड़कों का अभाव, जंगल, पहाड़, नदी नालों, साक्षरता की कमी के बावजूद राष्ट्रीय औसत से आगे निकलना बड़ी उपलब्धि है। इसमें लोगों की जागरूकता, सहकारी योजना का क्रियान्वयन, प्रशासन के अतिरिक्त प्रयास और स्वास्थ्य मामले के समर्पण का महत्वपूर्ण योगदान है। औसत आंकड़ा जो है वो 96% है बस्तर का। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईएमपी क्वेश्चन है, टिक लगा लीजिएगा और नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। आज का हमारा जो सातवां क्वेश्चन है ये जो है।
आपको बताना है कि सपनों के सौदागर, ये जो बुक का नाम है सपनों के सौदागर, इसमें से किसकी आत्मकथा आत्मकथा का शीर्षक है? ये आपको यहाँ कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताना है कि सपनों के सौदागर इनमें से किसकी आत्मकथा का शीर्षक है। तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिएगा। आप लोगों के कमेंट के माध्यम से ही जो है वो बहुत सारे बच्चों को नॉलेज भी मिल जाता है जिनको नहीं मालूम होता। तो कमेंट करते रहिएगा ताकि जिनको नहीं मालूम है वो कम से कम उनको भी याद हो जाए। और अपने सुझाव भी कमेंट करते रहिएगा, जो आपको परेशानी है वो भी नीचे कमेंट करते रहिएगा ताकि हम उसका सुझाव या सुलह जो है वो कर सकें, ठीक है। और वीडियोस बनाने की कोशिश की जा रही है आपके सुझावों के माध्यम से, तो धीरे धीरे करके वीडियोस जो है वो मिलते रहेंगे, ठीक है। एकदम से हड़बड़ी मत करिएगा। बहुत कमेंट आते हैं कि सर ये वाला वीडियो करा दीजिए, वो वाला वीडियो बना दीजिए, तो हड़बड़ी ना करें, धीरे धीरे करके आपको सब मिलता रहेगा। जैसे जैसे हमारे पास समय बढ़ेगा, मतलब समय हमारे पास रहेगा, वैसे वैसे आपको वीडियो जो है वो मिलते रहेंगे, ठीक है। करंट अफेयर तो चल ही रहा है, तो करंट अफेयर तो जो है वो चलता ही रहेगा। एक न्यूज मैं आप लोगों को साझा कर देता हूं यहाँ पर, ताकि आप लोगों को अगर नहीं मालूम हो तो आपको मालूम हो जाए। तो देखिए, छत्तीसगढ़ पीएससी की तरफ से 2019 मेंस का एग्जाम 18 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक आयोजित किया जाएगा। ये परीक्षाएं राज्य के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जाएंगी। आयोग की तरफ से ये आदेश जो है वो जारी कर दिया गया है। तो पीएससी मेंस एग्जाम जो है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आयोजित किया जाएगा। डेट याद रखिएगा 18 से 21 अक्टूबर, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।